ठीक है। सो, आज की क्लास में जो हम डिस्कस करने वाले हैं ये Hindi Pedagogy के कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस हैं जो प्रीवियस ईयर्स में आए हैं। जितने भी मैं क्वेश्चंस लूंगी सभी पीवाईक्यू लूंगी, प्रीवियस क्वेश्चंस लूंगी, जिससे आपको एक आइडिया हो जाए कि CTET में इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं और बहुत ईजिली आप उनको आंसर आउट कर सकते हो। देखो फर्स्ट क्वेश्चन है, भाषा अधिगम के लिए पहले से क्या होना आवश्यक है। मतलब आप बच्चों को लर्निंग सिखाना चाहते हैं, लैंग्वेज सिखाना चाहते हैं, भाषा सिखाना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या चीज जरूरी हो सकता है। एक अच्छी पाठ्य पुस्तक, मतलब एक अच्छी बुक बच्चे के सामने रख दो तो आप भाषा बेटर सीखेगा। प्रोत्साहन, आप उसको मोटिवेट करोगे तो भाषा बेटर सीखेगा। या भाषा के प्रति सकारात्मक सोच, या आपका एक पॉजिटिव एटीट्यूड है। लोकेश, इंग्लिश आपकी वहीं से कवर हो जाएगी, उसको और भी अपडेट किया जाएगा, बस एक दो दिन के बाद क्लास स्टार्ट हो जाएंगी, तो इंग्लिश आपकी वहीं से कवर हो जाएगी। कॉमन सेक्शन आप देख लीजिए, ठीक है, HTET के लिए। बट TGT वाले में PGT का आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। भाषा के प्रति सकारात्मक सोच, क्योंकि उसको काफी अपडेट किया जाना है बैच को अब, तो भाषा के प्रति सकारात्मक सोच या एक अच्छा शिक्षक। तो आप देखिए कि भाषा अधिगम के लिए सबसे पहले क्या होना बहुत ज्यादा जरूरी है। आप किसी भी भाषा को बच्चे को सिखाना चाहते हैं, कोई भी भाषा बच्चा समझना चाहता है, सीखना चाहता है, तो आपको पता है उस स्पेसिफिक भाषा के लिए बच्चे का एक पॉजिटिव एटीट्यूड, पॉजिटिव रवैया होना बहुत ज्यादा क्या है भाई, जरूरी है। तो आंसर यहां पर रहने वाला है सी, आंसर यहां पर रहने वाला है सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षिका विद्यार्थियों को कुछ पर्चियों पर अधूरे अधूरे वाक्य लिखकर देती है। मतलब एक टीचर है, कुछ पर्चियां बना रही है, उस पर आधे अधूरे सेंटेंसेस लिखकर दिए जा रहे हैं, तो विद्यार्थियों के प्रत्येक अधूरे वाक्य को उसके सही भाग से जोड़ना है। मतलब अधूरे अधूरे वाक्य हैं, उनको आपको कनेक्ट करना है। तो एक टीचर स्टूडेंट्स को क्या सिखा रही है ऐसे टाइम में, तो क्या सिखा रही है देखते हैं। वो सही वाक्य विन्यास पर ध्यान केंद्रित कर रही है, वही वाक्य को सही तरीके से बनाया जाए उस पर ध्यान दे रही है। लेखों की रचना, उनसे लेखों की रचना करवाना चाह रही है तो रचना तो नहीं करवा रही है। विराम चिन्हों पर ध्यान केंद्रित करवा रही है या शिक्षार्थियों को अपने वाचन में सुधार करने योग्य बना रही है। देखो पर्चियों पर कुछ लिख रही है तो सोच के देखो ना तो वो वाचन में सुधार कर रही है, वाचन होता है बोलने से संबंधित। लेखों की रचना करना या उनको जो लेख कर रहे हैं वो उनकी रचना करना सिखा रही है, ऐसा भी नहीं है। सही वाक्य विन्यास पर ध्यान देना, वाक्य विन्यास का मतलब होता है वाक्य का हर तरीके का स्ट्रक्चर क्रिएट करना, तो वो हर तरीके का स्ट्रक्चर भी नहीं करे। वो देखो पर्चियां है, एक पर्ची में कुछ लिख दिया, दूसरी में कुछ लिख दिया, फिर उनको जुड़वा रही है, तो जब उनको जुड़वाएगी तो उनके बीच में जो विराम चिन्ह प्रयोग होंगे तो वो भी तो छात्र देखेगा ना क्या प्रयोग हो रहे हैं। तो इसका मतलब वो क्या कर रही है भाई, विराम चिन्हों पर ध्यान केंद्रित करवा रही है, ठीक है। तो वो क्या कर रही है, विराम चिन्हों पर क्या कर रही है भाई, ध्यान केंद्रित करवा रही है।
नेक्स्ट है, व्याकरण शिक्षण हेतु सबसे उपयोगी विधि कौन सी है? मतलब व्याकरण सिखाना चाहते हैं बच्चों को, व्याकरण सिखाने के लिए सबसे उपयोगी विधि कौन सी है? तो देखो यहाँ पर ऑप्शन नहीं है, यदि आपको ऑप्शन में निगमन मिले, ठीक है, निगमन विधि, तो व्याकरण सिखाने के लिए जो एक बेहतरीन मेथड माना जाता है वो निगमन विधि माना जाता है। बट निगमन विधि ऑप्शन में नहीं है तो आप आगमन विधि के साथ भी जा सकते हो, क्योंकि देखो लेक्चर मेथड तो एक अलग ही चीज होगी, टीचर आया लेक्चर देके चला गया, तो लेक्चर मेथड कोई आपका व्याकरण शिक्षण से रिलेट नहीं है। निर्देशन का क्या मतलब होता है, आप निर्देश दे रहे हो, आप इंस्ट्रक्शंस दे रहे हो कि कैसे आपको काम करना है, तो ये निर्देश विधि भी आपकी काम नहीं करती है, ठीक है। वार्तालाप मतलब जो कम्युनिकेशन मेथड है, कैसे आप कम्युनिकेट करोगे, ये चीज है। आगमन विधि क्या होता है आपको पता है, पहले जो एग्जाम्पल्स होते हैं उनको सिखाया जाता है, एग्जाम्पल से रूल्स की तरफ जाते हैं, कई बार रूल से एग्जाम्पल जाते हैं तो निगमन होता है। निगमन ऑप्शन में मिले तो आप निगमन आंसर करेंगे, नहीं तो आप आंसर यहाँ पर क्या करेंगे भाई, आगमन करेंगे। तो यहाँ पर आंसर आपका क्या रहेगा भाई, बी रहेगा, ठीक है, आंसर आपका क्या रहेगा, बी रहेगा। नेक्स्ट है, व्याकरण के शिक्षण अधिगम के लिए कौन सा तरीका आदर्श होगा? व्याकरण का शिक्षण है, मतलब बच्चों को आपने क्या करना है, व्याकरण का शिक्षण कराना है, मतलब बच्चों को ग्रामर पढ़ानी है, हिंदी व्याकरण पढ़ानी है, तो अधिगम के लिए कौन सा आदर्श तरीका रहेगा? तो आप बच्चों को लर्निंग करवाना चाहते हैं, अधिगम करवाना चाहते हैं, तो कौन सा तरीका है जो सबसे बेस्ट रहने वाला है, ठीक है, वो तरीका आपको बताना है। सहज भाव से चल रहे विमर्श से व्याकरणिक नियमों को प्रस्तुत करना और शिक्षार्थियों को उन्हें पहचानने के अवसर देना, भाई व्याकरण के क्या नियम हैं आप वो नियम को समझो, या आप उन नियमों को प्रस्तुत करो, शिक्षार्थियों को उनको रिकॉग्नाइज करो, शिक्षार्थियों को उनको पहचानो कि भाई कैसे नियम को पहचानेंगे। शिक्षार्थियों को पहले नियम बताओ और फिर उनकी व्याख्या करो, भाई ये नियम है, अब मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं। या फिर वाक्यों में नियम संरक्षित करना अधिक संभव हो, उनका अभ्यास करो, पहले अभ्यास थोड़ा कराएंगे, पहले सिखाएंगे। नियम बताना और शिक्षार्थियों को नियम याद करवाने में मदद करना। तो आपको पता है, देखो यहाँ पर क्लियर है, व्याकरण का आप अधिगम करवाना चाहते हो तो सबसे बेस्ट क्या रहेगा, सहज भाव से चल रहे विमर्श में व्याकरणिक नियमों को प्रस्तुत करना, जो व्याकरण के नियम हैं उनको प्रस्तुत करना, यहाँ पर वो चीज रहेगी। तो आंसर आपका यहाँ पर रहने वाला है ए, ठीक है, आंसर आपका यहाँ पर रहने वाला है क्या, ए, तो ए रहेगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा व्याकरण अधिगम का उद्देश्य नहीं है? मतलब आप एक बच्चे को व्याकरण सिखा रहे हो, ठीक है, तो व्याकरण सिखा रहे हो, बाकी तो सारे उद्देश्य हैं लेकिन एक उद्देश्य नहीं है व्याकरण सिखाने के प्रति, क्या वो उद्देश्य नहीं है, देखते हैं। वास्तविक जीवन के उद्देश्यों में व्याकरण के नियमों का इस्तेमाल करना, मतलब डेली लाइफ रूटीन में व्याकरण के नियमों का इस्तेमाल करना, व्याकरण के नियमों को डेली रूटीन में इस्तेमाल करना, संदर्भ के नियमों का इस्तेमाल करना, संदर्भ होता है कंटेक्स्ट, किस कंटेक्स्ट में ये बात कही जा रही है उसका इस्तेमाल करना, भाषा के नियमों में निपुणता प्राप्त करने के लिए व्याकरण सीखी जाती है, या संदर्भ में भाषा का प्रयोग करना, मतलब किस कॉन्टेक्स्ट में आपको कैसे भाषा प्रयोग करनी है ये सिखाता है व्याकरण, या कॉन्टेक्स्ट या कॉन्टेक्स्ट को ही सिखाता है, जीवन के उद्देश्यों को बताता है, या भाषा के नियमों में निपुणता। तो आपको पता व्याकरण का मतलब क्या होता है? व्याकरण का मतलब होता है भाषा को एक्सपर्टाइजेशन करना, भाषा में आपको बेहतरीन बनाना, यही क्या होता है भाई आपके व्याकरण का नियम होता है। तो व्याकरण भाषा के नियमों में निपुणता प्राप्त करते हैं। व्याकरण सीखी जा सकती है किसमें भाई? भाषा के नियमों में। क्या बात CTET के बच्चे ही नहीं है, है ना? एचपीएससी की सीरीज में इतने सारे बच्चे होते हैं। सुबह में एचपीएससी की भी करेंगे या शाम में ज्यादा बच्चे देखना पसंद करते हैं तो शाम में एचपीएससी की कर लेंगे, और ये CTET की रैंडम ले लेंगे अल्टरनेट डेज पे। मुझे लगता है हमारे चैनल पे CTET के बहुत कम बच्चे हैं, सारे Haryana एग्जाम्स के ही हैं ज़्यादा, है ना? चलो कोई बात नहीं। हम्म, नेक्स्ट है भाषा के अंतःक्रियात्मक मॉडल के बारे में विषम कथन का इस्तेमाल करना है। मतलब भाषा का अंतःक्रियात्मक का मतलब एक इंटरेक्टिव मॉडल है, मतलब भाषा का किसी भी तरीके से एक अंतःक्रियात्मक मॉडल है, उसमें विषम मतलब तीन चीजें तो ऐसी हैं जो अंतःक्रियात्मक मॉडल के अंदर काम देंगे। अंतःक्रियात्मक मॉडल का मतलब होता है इंटरेक्टिव मॉडल, इंटरेक्शन करने का मॉडल, ठीक है। तो भाषा के अंतःक्रियात्मक मॉडल के बारे में विषम कथन का चयन करना है, आपको जो नेगेटिव स्टेटमेंट है उसका चयन करना है। पारस्परिक संबंधों से प्रति समझ बनाने के रूप में भाषा, मतलब जो आपके पारस्परिक संबंध होते हैं, पारस्परिक संबंधों के प्रति समझ बनाने के रूप में भाषा। पारस्परिक संबंध का मतलब इंटरकनेक्ट, इंटर रिलेशंस, तो इंटरेक्ट होते हैं, इंटरकनेक्शन, इंटर, क्योंकि आपको पता है अंतःक्रियात्मक का मतलब क्या है, जहां पर कुछ पारस्परिक संबंध है, जहां पर कुछ इंटरेक्शन है, वो तो है ही। व्यक्तियों के बीच परस्पर सामाजिक लेन देन करने के साधन के रूप में, मतलब लेन देन हो गया तो इसका मतलब भाई यहाँ पर भी इंटरेक्शन हो गया है ना, लेन देन हो गया तो यहाँ पर भी इंटरेक्शन हो गया। प्रमाणिक संदेश देने और प्राप्त करने के साधन के रूप में, किसी को हम संदेश दे रहे हैं फिर उससे संदेश रिसीव कर रहे हैं। व्याकरण और शब्दावली के परस्पर संबंध को स्थापित करने में साधन के रूप में भाषा। देखो भाषा का अंतःक्रियात्मक मॉडल है, मतलब लैंग्वेज का इंटरेक्शन हो रहा है। अब लैंग्वेज का इंटरेक्शन हो रहा है तो वहां पर व्याकरण और शब्दावली के बीच परस्पर संबंध को स्थापित करने के लिए साधन के रूप में भाषा यूज हो, या प्रमाणिक संदेश देने और प्राप्त करने के साधन। तो इसने पूछा है विषम जो कि इससे नहीं जुड़ता है, भाषा के इंटरेक्शन मॉडल से जो नहीं जुड़ता है, तो प्रमाणिक संदेश देना और प्राप्त करने का साधन के रूप में भाषा। अब देखो कई जगह आपको लगेगा कि इसका सी आंसर है, ठीक है, लेकिन ध्यान से देखना, प्रमाणिक संदेश देना, प्रमाणिक संदेश का मतलब क्या होता है, एक सही ऑथेंटिक संदेश आप बच्चों को दोगे कि भाई मैं आपसे ये चाहता हूं, आप मुझसे ये कह रहे हो, तो ऑथेंटिक संदेश दोगे आप, बिल्कुल दोगे, क्योंकि वो इंटरेक्शन है। लेकिन व्याकरण और शब्दावली का परस्पर होता है, ये एक लर्निंग होता है, ये इंटरेक्शन नहीं होता, ठीक है। तो option number four is a, मतलब आपका अलग चला जाएगा, क्योंकि इंटरेक्शन मॉडल का मतलब है आप किसी भी तरीके से आपस में बस इंटरेक्ट कर रहे हैं, लेकिन व्याकरण और शब्दावली का जब कॉम्बिनेशन आ जाता है तो वहां इंटरेक्शन नहीं, वहां लर्निंग का कॉन्सेप्ट आ जाता है, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर रहने वाला है आपका डी।
नेक्स्ट है, थैंक यू पिंकी। व्याकरण सीखने से क्या आशय है? मतलब व्याकरण आप बच्चे को सिखाना चाहते हैं तो उसका क्या मकसद है व्याकरण सीखने का? व्याकरण के नियम सीखना, मतलब व्याकरण सीखने का मतलब क्या है, उसके रूल सीखो, संज्ञा क्या है, सर्वनाम क्या है, विशेषण क्या है, मतलब उसके नियम सीखो, यही है व्याकरण सीखने का मतलब। सर्वप्रथम नियम सीखना और बाद में उसका प्रयोग करना, मतलब सबसे पहले आप कोई नियम सीख रहे हो और बाद में उसका प्रयोग कर रहे हो, मतलब पहले आपने कोई रूल सीखा और बाद में आपने उसका प्रयोग किया, ऐसा नहीं है। अर्थ के संदर्भ में प्रयोग करना, किसी भी भाषा के लिखित और बोले जाने के स्वरूप में गलतियां निकालना। अब कुछ बच्चे व्याकरण को देखते ही सोचते हैं यार भाषा का बोलना और लिखना हमने बहुत पढ़ा है व्याकरण में, बट यहाँ देखो किसी भी भाषा के लिखित और बोले जाने की गलतियां निकालना ही मतलब व्याकरण सीखने का आशय होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। व्याकरण का मतलब क्या है, आप सही शब्द को सही तरीके से सही जगह पर सही अर्थ में इस्तेमाल कर रहे हो, तभी आपकी व्याकरण लर्निंग का उद्देश्य परिपूर्ण होता है। तो हम क्या कहेंगे, अर्थ से संदर्भ में प्रयोग करना, मतलब किसी भी चीज को अर्थ के संदर्भ का मतलब होता है कि सही स्पेसिफाइड वे में, स्पेसिफिक तरीके से, स्पेसिफिक जगह पे आप उसको यूज कर रहे हो। तो आंसर यहाँ पर रहने वाला है आपका सी, ठीक है, आंसर रहने वाला है यहाँ पर सी। नेक्स्ट है, व्याकरण अधिगम में अर्थ से नियम की ओर जाने का क्या तात्पर्य होता है? व्याकरण अधिगम में अर्थ से नियम की ओर जाने का क्या तात्पर्य है? अर्थ से नियम मतलब मीनिंग से लेके रूल की तरफ आप जा रहे हो, मतलब कोई मीनिंग है, ठीक है, उस मीनिंग से किसी रूल की तरफ आप जा रहे हो, तो ऐसे में क्या कर रहे हो? शिक्षार्थी पहले समझ के साथ व्याकरणिक नियमों का इस्तेमाल करते हैं, मतलब ये कह रहा है कि व्याकरण अधिगम में अर्थ से नियम की ओर जाने का क्या तात्पर्य है? अर्थ से नियम की ओर जा रहे हैं, मतलब अर्थ से नियम बना रहे हैं, मतलब समझ से कुछ नियम बना रहे हैं। शिक्षार्थी पहले समझ के साथ व्याकरणिक नियमों का इस्तेमाल करते हैं, बाद में नियमों की खोज करते हैं। सही जा रहा, आगे देखते हैं। शिक्षार्थी सर्वप्रथम नियम बनाते हैं, नहीं, इसने तो पहले अर्थ बनाया है, अर्थ बनाना मतलब अंडरस्टैंडिंग बनाना, तो ये तो नहीं होगा। अध्यापक पहले नियम पढ़ाते हैं, ये भी नहीं होगा। शिक्षार्थी पहले व्याकरणिक नियमों को, ये भी नहीं होगा। देखो अर्थ का मतलब होता है अंडरस्टैंडिंग को समझाते हुए, अंडरस्टैंडिंग को विकसित करते हुए आप बच्चों को समझा रहे हो, तो यहाँ पर आपका आंसर जाएगा क्या भाई, वन, ठीक है, आंसर जाएगा यहाँ पर वन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम के लिए आकलन है? तो ये तो वैसे ही आसान है, कई बार डिस्कस करी हुई चीजें, ये अधिगम के लिए आकलन, ठीक है, अधिगम के लिए, के लिए जब होता, जब टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान कोई चीज हो रही है तो के लिए होगा। सत्तर के अंत में, अंत में होता है तो वो का होता है, ठीक है, ऑफ लर्निंग होता है। वर्ष के अंत में विद्यार्थियों की प्रगति ऑफ लर्निंग है। अधिगम शिक्षण प्रक्रिया के दौरान, दौरान आ गया तो ये असेसमेंट फॉर लर्निंग हो जाता है, ठीक है। राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण का आकलन करना, तो अधिगम शिक्षण अधिगम के दौरान विद्यार्थियों की प्रगति की निगरानी करना और उसमें सुधार करना, यहाँ पर आपका आंसर रहने वाला है सी, ठीक है, तो सी रहेगा सही उत्तर। नेक्स्ट है, भाषाओं के अधिगम के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? मतलब आप बच्चों को भाषाएं सिखाना चाहते हैं, ठीक है, आप बच्चों को क्या सिखाना चाहते हैं भाई? भाषा सिखाना चाहते हैं, तो भाषाओं के अधिगम के बारे में कौन सी बात सही नहीं है? तो आपको बताना which is not the right statement, कौन सी सही नहीं है, ठीक है। मातृभाषा बेहतर संगठनात्मक वृद्धि में मदद करती है। जो मातृभाषा होती है वो हमारी बेहतर संगठनात्मक, मतलब हमारी एक सोच, हमारी थिंकिंग को मजबूत बनाती है जो मातृभाषा होती है। बिल्कुल भाई फर्क पड़ता है। मातृभाषा दूसरी भाषाओं के अधिगम को बाधित करती है। ये पूछ रहा है कि भाषाओं के अधिगम के लिए कौन सी बात सही नहीं है, नहीं है। तो फर्स्ट तो सही है, दूसरी सही कैसे हो सकती है? मातृभाषा अंतर्व्यक्तिक संप्रेषण कौशलों को सुगमता प्रदान करती है, बिल्कुल करती है। मातृभाषा में सीखने से अवधारणात्मक समझ में बढ़ोतरी होती है कि आपका जो मातृभाषा है सीखने से अवधारणात्मक समझ में बढ़ोतरी होती है, मतलब जब आप उसको सीखते हो तो आपका एक कॉन्सेप्ट बिल्ड होता है भाई, बिल्कुल बिल्ड होता है। लेकिन ऐसा नहीं कह सकते कि आपकी जो मदर टंग है वो दूसरी भाषाओं को बाधित करती है, ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। तो आंसर यहाँ पर रहने वाला है बी, ठीक है, आंसर यहाँ पर रहने वाला है बी। तुम सारे देख भी रहे हो वीडियो, नहीं देख रहे, सुन रहे हो? हम्म। नेक्स्ट है, प्राथमिक कक्षाओं में यह अनुशंसा की जाती है कि बच्चे को उनकी मातृभाषा में पढ़ाया जाए। मतलब पीआरटी की जो क्लास होती है, जो छोटी क्लास होती है, उसमें ये अनुशंसा की जाता है, मतलब छोटी जो क्लासेस होती हैं कि बच्चे उनकी मातृ, बच्चों को उनकी मातृभाषाओं में पढ़ाया जाए, ठीक है। तो क्यों भाई, क्या रीजन है इस बात का? यह बच्चों को विषय सामग्री अच्छी तरह से सक्षम बनाती है, मतलब यह बच्चों को क्या बताती है, विषय सामग्री बताती है, मतलब बच्चों को सब्जेक्ट कंटेंट पढ़ाने में हेल्प कर जाती है भाई, विषय सामग्री अच्छे से समझ आ जाती है बच्चों को मातृभाषा में। या क्षेत्रीय भाषाओं को बढ़ावा देने के लिए होता है, भाई आप क्षेत्रीय भाषाओं को बढ़ावा दो मातृभाषा में पढ़ा के। इस भाषा में पढ़ाना आसान होता है, मतलब इसमें पढ़ाना बहुत आसान होता है, ऐसा नहीं है। यह कक्षा को सुचारू रूप से चलाने में मदद करती है, क्लास अच्छी चले उसको चलाने में मदद करती है। तो आपको पता है भाई, यदि आप मातृभाषा में पढ़ा रहे हैं तो बच्चों को विषय सामग्री अच्छी तरह समझाए, मतलब आपको जो सब्जेक्ट है वो अच्छी तरह समझ आए, तो उसमें ये क्या बनाती है भाई, सक्षम बनाती है। तो आंसर यहाँ पर रहेगा ए, ठीक है, आंसर यहाँ पर क्या रहेगा, ए रहेगा।
नेक्स्ट देखिए, संप्रेषणात्मक दक्षता कार्यात्मक व्याकरण का एक उप समुच्चय है और शिक्षण के इसका उपयोग विद्यार्थियों की अनुमति देता है, वह क्या है? संप्रेषणात्मक, संप्रेषण होता है कम्युनिकेशन, ठीक है। संप्रेषणात्मक दक्षता कार्यात्मक व्याकरण का एक उप समुच्चय है और शिक्षण में इसका उपयोग विद्यार्थियों को अनुमति देता है और शिक्षण में इसका उपयोग विद्यार्थियों को क्या देता है? अनुमति देता है। तो वे संरचनाएं सीखें और उनका स्टिक उपयोग करें, मतलब संरचनाएं सीखें और उनका मतलब स्ट्रक्चर सीखें और उनका सही उपयोग करें, ठीक है। विविध प्रकार की पठनीय सामग्रियों में रचना का प्रयोग करें, मतलब विभिन्न प्रकार की जो पढ़ने की सामग्री होती है उसमें रचना का प्रयोग करें। सार्थक संप्रेषण के माध्यम से व्याकरण सीखें, सही कम्युनिकेशन के माध्यम से आप व्याकरण को सीखो, या प्राथमिक कक्षाओं में विद्यार्थियों को व्याकरण से अवगत कराने के लिए शिक्षकों को सक्षम बनाना। तो आपको पता संप्रेषणात्मक दक्षता, आप कम्युनिकेशन में दक्ष हैं, कम्युनिकेशन में बेस्ट हैं, तो आप किस चीज का उपयोग करने को स्टूडेंट अनुमति देंगे? तो भाई सार्थक संप्रेषण के माध्यम से व्याकरण सीखना, जो कि सही संप्रेषण का मतलब ये होता है कि एक बेस्ट वे में, कम्युनिकेटिव वे में आप संप्रेषण को सीखो और उसी तरीके से स्टूडेंट सीखे तो बेस्ट कम्युनिकेशन होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, भाषा को सर्वोत्तम तरीके से कैसे सीख सकते हैं, मतलब बेस्ट वे में लैंग्वेज को हम कैसे सीख सकते हैं भाषा को। संदर्भों में, संदर्भ का मतलब होता है किसी कॉन्टेक्स्ट को लेके, किसी संदर्भ को। पृथकता में, पृथकता का मतलब होता है अलग अलग तरीके से समझे। वर्णमाला के क्रम में, मतलब जिस क्रम में वर्णमाला है उस क्रम में आप, अ, मतलब भाषा को समझे वर्णमाला के क्रम में, या जब शब्द एक दूसरे को एक एक करके प्रस्तुत किए जाएं। देखो भाषा को सर्वोत्तम वे में कैसे सीख सकते हैं, आप किसी भी लैंग्वेज को सीखना चाहते हैं, ठीक है, आप किसी भी भाषा को सीखना चाहते हैं तो भाषा को सीखने का सबसे बेस्ट वे यदि हम बात करें भाई कौन सा हो सकता है। सोचो भाषा को सीखना है तो भाषा को सीखने के लिए आपको पता होना चाहिए कि भाषा किस कॉन्टेक्स्ट में यूज की जा रही है, भाषा किस संदर्भ में यूज कर रहा है, मतलब खुशी में, गम में, रोने में, हंसने में, क्या मैं कहना चाहता हूँ, क्या मेरा मतलब है। तो भाषा का संदर्भ हमें पता होना चाहिए, भाषा का कॉन्टेक्स्ट हमें पता होना चाहिए, तभी भाषा को बेस्ट। पृथकता का कोई सीन नहीं है। वर्णमाला के क्रम में तो वर्णमाला सीखेंगे, अक्षर लेखन सीखेंगे, भाषा नहीं सीखेंगे। जब शब्द एक एक करके प्रस्तुत किया जाए, शब्द एक एक करके प्रस्तुत करोगे, ठीक है, आप भाषा को सीखोगे, लेकिन सही भाषा सीखने का मतलब यही तो होता है कि आप किस संदर्भ में भाषा को कैसे उपयोग कर रहे हो। तो आंसर यहाँ पर आपका ए आएगा। नेक्स्ट है, भाषा अधिगम के लिए शब्दकोश एक महत्वपूर्ण औजार है। मतलब भाषा की लर्निंग करना चाहते हो तो शब्दकोश मतलब जो वोकेबलरी होती है एक महत्वपूर्ण औजार है, शब्दकोश एक महत्वपूर्ण है।
निम्नलिखित में से कौन सा शब्दकोश के प्रयोग में विषय में सबसे कम महत्वपूर्ण है? मतलब आपको डिक्शनरी है, शब्दकोश है, उसमें सबसे कम इंपॉर्टेंट क्या है वो आपको बताना है। क्या है? किसी शब्द की वर्तनी का पता लगाना, मतलब आपको पता शब्दकोश है तो वर्तनी का तो पता लगाएंगे भाई। किसी शब्द का अर्थ ढूंढना, किसी शब्द का मीनिंग ढूंढना बिल्कुल ढूंढेंगे। किसी शब्द को कर्म वाच्य रूप जांचना कि उसका कृतवाच्य ये है, कृतवाच्य ये, कर्मवाच्य रूप जानना, ये तो जरूरी नहीं है। किसी शब्द के भाषा भेद की जांच करना, मतलब किसी शब्द के भाषा के भेद की जांच करना, ऐसा भी नहीं है। तो आपको पता किसी शब्द का कर्मवाच्य रूप जांचना ये अकॉर्डिंग टू डिक्शनरी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो आंसर यहां पर आपका रहने वाला है सी, ठीक है। नेक्स्ट है, भाषा अधिगम में युक्ति के रूप में कहानी सुनाने का उद्देश्य क्या है? मतलब किसी कॉन्टेक्स्ट में, किसी युक्ति में, किसी तरीके में आप कहानी सुनाना चाहते हो तो उसका क्या मतलब है? शिक्षार्थियों को नैतिक शिक्षण देना, भैया आप कहानी सुना रहे हो तो बच्चों को मॉरल एजुकेशन देना चाहते हो। शिक्षकों को कहानी याद करने में समर्थ बनाना, कहानी याद करवाना है, ठीक है, तो शिक्षकों को कहानी याद करने का स्टाइल देना। Thank you so much Sumit. तो शिक्षकों को कहानी याद करने का समर्थ बनाना, शिक्षार्थियों को कहानी के पठन के लिए समर्थ बनाना, भाई बच्चे कहानी को अच्छे ढंग से पढ़ सकें, या शिक्षार्थियों को भाषा सीखने के मौके देना। अब देखो बच्चों को आप कहानी क्यों सुना रहे हो? कहानी सुनाने का मतलब ये नहीं है कि उनको कहानी का मैसेज देना, कहानी में ये है, कहानी में ये है, ऐसा कोई सीन नहीं है। कहानी सुना के ही आप कहीं ना कहीं उनको क्या कर रहे हो भाई, उनको भाषा सीखने के मौके दे रहे हो। Different different language, different different भाषा कैसे सीखेगा, तो उनको भाषा सीखने के क्या दिए जा रहे हैं भाई, मौके दिए जा रहे हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा आपका, डी रहेगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, भाषा अधिगम के लिए पूरक पठन के रूप में लघु कहानियां और अंत्य वृत्तांतों का संघर्ष जो संग्रह होता है उसको सुझाया जाता है। पूरक पठन का मुख्य उद्देश्य क्या हो सकता है? देखो ये कह रहा है कि भाई भाषा अधिगम के लिए पूरक पठन के रूप में लघु कहानियां, छोटी-छोटी कहानियां लो, बहुत सारे वृत्तांत लो, सबका एक संग्रह इकट्ठा करो और फिर उसका क्या उद्देश्य हो सकता है। मतलब छोटी-छोटी से छोटी से बड़ी हर चीज को आप ले रहे हो तो क्या मकसद हो सकता है? गहन पठन को बढ़ावा देना, नैतिक अधिगम को बढ़ावा देना, विस्तृत पठन को बढ़ावा देना या अकादमिक कौशलों को बढ़ावा देना। तो आपको पता भाई गहन पठन, डीप स्टडी को बढ़ावा देते हैं। जब हम छोटे से छोटे, बड़ा सा बड़ा हर एक चीज को लेते हैं तो हम कहीं ना कहीं डीप कथन को क्या देते हैं भाई, बढ़ावा देते हैं। तो आंसर ये रहेगा ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस पर कविता की कक्षा में चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है? पोइट्री क्लास है, कविता की क्लास है, तो क्या चीज है जिस पर आप चर्चा ना करो तो भी काम चलेगा। कविता के विचारों और थीम पर, भाई आपकी कविता की क्या विचार है और क्या थीम है, तो उस पर तो जरूर चर्चा करेंगे भाई। तुकबंदी, तुकबंदी का मतलब रिदम, लय, लय पर तो जरूर चर्चा करेंगे, ठीक है। काव्य साधन, काव्य साधन का मतलब जो कविता से जुड़े साधन है उन पर भी आप जरूर से जरूर चर्चा करेंगे, ठीक है।
व्याकरण पर। अब देखो कविता की बात करें, मतलब आपको कविता पर काम करना है, आपको मतलब पोइट्री पर काम करना है, तो जब पोइट्री पर काम करते हैं तो पोइट्री की रिदम, पोइट्री की लय, पोइट्री की तुकबंदी सब कुछ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। लेकिन व्याकरण कविता में इतना मायने नहीं रखता है, व्याकरण भाषा में मायने रखता है, व्याकरण सीखने मायने रखता है। कविता में तुकबंदी है, काव्य साधन है और विचार है, ये ज्यादा मायने रखते हैं। व्याकरण को कविता शिक्षण में इतना इंपॉर्टेंट नहीं दिया जाता जितना गद्य शिक्षण में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस दी जाती है। तो आंसर यहाँ पर डी रहने वाला है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा व्याकरण पाठ के शिक्षण से संदर्भ में संबंध में गलत है? मतलब व्याकरण का पाठ है, मतलब व्याकरण शिक्षण है, तो कुछ स्टेटमेंट है जो सही है, एक स्टेटमेंट है जो सही नहीं है व्याकरण शिक्षण में, ठीक है। शिक्षण बिंदुओं के स्रोत के रूप में पाठ्य वस्तु का उपयोग करना, मतलब जो भी शिक्षण बिंदु है उनके जो भी सोर्स हैं उनमें पाठ्य वस्तु का उपयोग करना। वाचन कार्य के दौरान शिक्षा शिक्षार्थियों को अशुद्ध भाषा के उदाहरणों का देना, तो ये तो नहीं है भाई, गलत पूछा इसने, तो ये तो ठीक है, विद्यार्थियों को अशुद्ध भाषा के उदाहरण दो भाई, तुम अशुद्ध कर रहे हो तो उसको सही करो। कौन सा व्याकरण पाठ शिक्षण से संदर्भ में गलत है? गलत। वाचन कार्य के दौरान शिक्षार्थियों की अशुद्ध भाषा के उदाहरणों का प्रयोग करना, अशुद्ध नहीं शुद्ध। शब्दों तथा संरचनाओं को दिखाने के लिए चित्रों का प्रयोग करना, ये ठीक है। ऐसे वाक्यों का प्रयोग करना जो शिक्षण बिंदुओं का उदाहरण है, ये भी ठीक है। ऐसे वाक्यों का प्रयोग करना जो शिक्षण बिंदुओं का उदाहरण है। शिक्षण बिंदुओं के स्रोत के रूप में पाठ्य वस्तु का प्रयोग करना, निम्नलिखित में से कौन सा व्याकरण पाठ शिक्षण के संदर्भ में गलत है, ये भी ठीक है। अशुद्ध भाषा पर जोर नहीं देना होता है, शुद्ध भाषा पर जोर देना होता है, ठीक है। तो ये व्याकरण शिक्षण के लिए उपयुक्त कथन नहीं है, ठीक है। तो आज के लिए इतने ही क्वेश्चन बहुत हैं, ट्वेंटी क्वेश्चन हमने।